हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग जो है एक रेक्टेंगुलर hyperbola बनाने जा रहे हैं। आज हम लोग सीखेंगे कि एक रेक्टेंगुलर hyperbola को कैसे बनाते हैं। तो देखिए इसके लिए एक सवाल दिया गया है यहाँ पर, a point P is 40 mm, a point P is 40 mm and 30 mm from horizontal and vertical axis respectively, draw hyperbola passing through point P. दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन को बारीकी से पढ़िए। यहाँ पर दिया हुआ है कि एक point P is 40 mm and 30 mm from horizontal and vertical. तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले दोस्तों ये जो 40 mm आ रहा है ये जो है HORIZONTAL AXIS हो गई, HORIZONTAL AXIS से 40 mm की दूरी पर रहेगा। और ये जो आप 30 mm देख रहे हैं दोस्तों, ये 30 mm ये जो है vertical axis से 30 mm की दूरी पर रहेगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम लोग रफली इसको समझ लेते हैं, उसके बाद जो है इसको प्रैक्टिकली करके देखेंगे कि इसको कैसे बनाया जाता है। तो देखिए यहाँ पर दो एक्सिस की बात कर रहा है, एक HORIZONTAL AXIS हो गया दोस्तों और एक vertical axis हो गया। तो यहाँ पर दो एक्सिस है, तो सबसे पहले क्या होगा कि एक HORIZONTAL AXIS है तो हम लोग यहाँ पर एक HORIZONTAL AXIS ड्रॉ करेंगे, हम लोग यहाँ पर एक HORIZONTAL AXIS ड्रॉ करेंगे और ये एक vertical axis ड्रॉ करेंगे जो ये एक दूसरे के 90 डिग्री पर रहेगा। तो ये जो मेरा एक्सिस है दोस्तों, ये कौन सा एक्सिस है? ये मेरा एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस है और ये मेरा वाई एक्सिस है। ये मेरा वाई एक्सिस हो गया और ये एक्स एक्सिस हो गया। अब यहाँ पर सवाल देखिए, एक पॉइंट हमें इन दोनों एक्सिस से कहीं दूर एक पॉइंट देना होगा जिसका नाम हमने P दिया हुआ है, यहाँ पर P है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि a point P is 40 mm and 30 mm from horizontal. तो सबसे पहले HORIZONTAL आ रहा है और सबसे पहले 40 आ रहा है, 40 आया HORIZONTAL आया, 30 आया vertical आया। तो 40 mm जो है HORIZONTAL लाइन से दूर, तो हम क्या करेंगे, ये जो मेरा HORIZONTAL AXIS है यहाँ से हम 40 mm ऊपर आएंगे और एक लाइन ले लेंगे इसके पैरेलल, इस, इस एक्सिस के पैरेलल एक लाइन ले लेंगे। कितना mm की दूरी पर? 40 mm की दूरी पर। फिर क्या बोल रहा है, 30 mm फ्रॉम vertical axis. तो हम क्या करें, vertical axis ये है मेरा, ये vertical axis है, तो हम यहाँ से 30 mm की दूरी पर जाएंगे और एक लाइन ले लेंगे। तो ये जो लाइन लेंगे तो हमें ये दो लाइन कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट होगा। ये जो दोस्तों इंटरसेक्ट हो रहा है इसे हम लोग पॉइंट P कहेंगे और draw hyperbola passing through point P। यहाँ देखिए दोस्तों, draw hyperbola passing through point P। तो हमें जो hyperbola बनाना है ये पॉइंट को ट्रेस करते हुए एक कर्व बनेगा जिसे हम लोग कहेंगे hyperbola. तो चलिए हम लोग इसको बना करके देखते हैं कि कैसे बनेगा।
तो दोस्तों देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हम एक HORIZONTAL AXIS ड्रॉ करेंगे। तो चलिए हम लोग सबसे पहले एक HORIZONTAL AXIS ड्रॉ करते हैं। तो ये हमने एक HORIZONTAL AXIS ड्रॉ किया और एक VERTICAL AXIS ड्रॉ करेंगे इसके परपेंडिकुलर। तो हम यहाँ पर से क्या करेंगे, इसके पॉइंट से जो है, इसके स्टार्टिंग पॉइंट से 90 डिग्री का एक एंगल ले लेंगे, जिससे क्या होगा कि हमको एक परफेक्ट राइट एंगल मिल जाएगा। तो ये मेरा हमने 90 डिग्री का एंगल ले लिया है। अब इसको क्या करेंगे, इससे मिला देंगे इस पॉइंट से। तो ये मेरा vertical AXIS हो गया। दोस्तों ध्यान रहेगा कि ये कौन सा एक्सिस हुआ, तो ये मेरा हो गया एक्स एक्सिस, और दोस्तों ये कौन सा हो गया मेरा वाई एक्सिस। हमने एक्स वाई एक्सिस ड्रॉ कर लिया हुआ है। अब सवाल क्या बोल रहा था, सवाल देख लीजिए एक बार फिर। सवाल बोल रहा है a point P is 40 M M and 30 M M. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि a point P is 40 M M, तो हम इसे नाम देते हैं ओ। अब यहाँ से हमें क्या करना है कि इस HORIZONTAL AXIS से 40 एम एम ऊपर चलना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से 40 एम एम ऊपर चलेंगे। तो यहाँ से हम दोस्तों ये मेरा हो गया, ये 10, ये 20, ये 30 और ये यहाँ हम 40 एम एम चले HORIZONTAL AXIS से 40 एम एम। और VERTICAL AXIS से हमें कितना चलना है, 30 एम एम। तो हम यहाँ से कितना चलेंगे, vertical से यहाँ से हम 30 एम एम चलेंगे। तो ये 10, 20 और ये मेरा 30 हो गया दोस्तों। अब क्या करेंगे, जो HORIZONTAL AXIS था 40 एम एम, तो HORIZONTAL लाइन का रेफरेंस लेकर के एक पैरेलल लाइन ले लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, 30 एम एम था यहाँ पर, VERTICAL AXIS से 30 एम एम दूर था, तो यहाँ से भी एक VERTICAL AXIS के पैरेलल लेंगे। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमें एक पॉइंट मिला है। इस पॉइंट को हम जो दो लाइन इंटरसेक्ट हुआ, यहाँ से एक पॉइंट हमें मिला है, इस पॉइंट को हम लोग कहेंगे POINT P। अब देखिए दोस्तों, यहाँ से यहाँ ये कितना एम एम है, 40 एम एम है, और यहाँ से यहाँ 30 एम एम है। तो ये जो 40 एम एम का लाइन है, इसे हम चार बराबर भागों में बांट लेते हैं। आप इसको रैंडमली भी बांट सकते हैं और चाहे तो आप स्केल का भी यूज़ करके एक एक सेंटीमीटर का लाइन ले लेंगे। तो ये मेरा एक, ये दो, ये तीन और ये मेरा चार हो गया। फिर इसको भी क्या करेंगे, VERTICAL AXIS को भी हम तीन भाग में बांट लेंगे। तो ये एक, दो और ये मेरा तीन। तो इस तरीके से हमें एक पॉइंट मिला, ये एक पॉइंट ये, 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 ये पॉइंट मिला। अब इसकी हम नेमिंग कर लेते हैं। तो ये मेरा वन, ये टू, ये थ्री, ये मेरा फोर और ये मेरा फाइव हो गया दोस्तों। ठीक है, अब हमें क्या करना है कि यहाँ देखिए ओ पॉइंट जो है आपका, उस ओ पॉइंट से हमें क्या करना है, वन को मिलाते हुए यहाँ से हम क्या करेंगे, ओ पर पेंसिल को रखेंगे, वन से मिलाते हुए इस लाइन को टच करेंगे, फिर ओ पर रखेंगे, टू से मिलाते हुए इस लाइन को टच करेंगे, फिर ओ पर रखेंगे, थ्री से मिलाते हुए इस लाइन को टच करेंगे। तो चलिए हम लोग इसको करके देखते हैं कि कैसे मिलेगा। तो यहाँ हमने ओ पर रखा और वन से वन का पॉइंट मिलाते हुए एक लाइन यहाँ ड्रॉ करेंगे, फिर अब ओ से टू को मिलाएंगे, तो ओ से टू को मिलाया, फिर लास्ट में क्या करेंगे, ओ से थ्री को मिलाएंगे, तो ये मेरा ओ से थ्री मिल गया। अब क्या करना है, यहाँ देखिए ये जो वन टू थ्री है इसको हम HORIZONTAL लाइन ले जाएंगे और फिर उस पॉइंट से नीचे उतार देंगे, इस पॉइंट से नीचे उतार देंगे। तो चलिए पहले इसकी नेमिंग कर लेते हैं। ये वन डैश, ये टू डैश, ये थ्री डैश। अब यहाँ भी बच रहा है मेरा, तो फिर हम ओ पर रखेंगे और फोर को मिला देंगे उस vertical AXIS से, तो ये फोर भी मिल गया मेरा। और यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ ओ से फाइव को भी मिला देंगे, तो हमने ओ से फाइव को मिला दिया। अब ये मेरा हो गया थ्री डैश यहाँ तक हो गया था, ये मेरा क्या हो गया फोर डैश, ये मेरा फाइव डैश। ठीक है दोस्तों, अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर गौर कीजिएगा कि ये जो वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, तो हम वन से एक HORIZONTAL लेके आएंगे और वन डैश से एक vertical लाइन नीचे उतारेंगे, फिर टू से एक HORIZONTAL लाइन लेके जाएंगे और टू डैश से एक vertical लाइन नीचे उतारेंगे, फिर थ्री से क्या करेंगे, एक HORIZONTAL लाइन लेके जाएंगे और थ्री डैश से नीचे उतारेंगे, फोर से एक vertical लाइन लेके जाएंगे और फोर डैश से एक HORIZONTAL लाइन ले जाएंगे, फाइव से एक vertical लाइन लेके जाएंगे और फाइव डैश से एक HORIZONTAL लाइन मिला देंगे। तो चलिए हम लोग पहले इसको कर लेते हैं। तो यहाँ इसका हम रेफरेंस लेंगे और वन से यहाँ लाए, फिर टू से यहाँ लेके आए, फिर थ्री से यहाँ लेके आएंगे और HORIZONTAL का काम हो गया। अब क्या करेंगे, थ्री से vertical लाइन नीचे उतार दीजिए, टू से भी टू डैश से टू को मिला दीजिए, वन डैश से वन को मिला दीजिए। तो देखिए अब क्या करेंगे, फोर को ऊपर ले जाएंगे vertical, फाइव को ऊपर ले जाएंगे vertical. अब फोर डैश से फोर वाले लाइन को मिला दिया और फाइव डैश से फाइव वाले लाइन को मिला देंगे। तो देखिए ये मेरा पॉइंट मिल रहा है। यहाँ पर देखिए ये, तो ये मेरा P था, ये मेरा P था, तो ये क्या हो जाएगा P1, ये क्या हो जाएगा P2, ये क्या हो जाएगा P3, ये क्या हो जाएगा P4, ये क्या हो जाएगा P5। ठीक है दोस्तों, अब हमें क्या करना है कि फ्रेंच कर्व की मदद से हमें सारे पॉइंट को ट्रेस करते हुए एक कर्व ड्रॉ करना है। सारे पॉइंट को ट्रेस करते हुए एक कर्व ड्रॉ करेंगे। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, फ्रेंच कर्व का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहें तो इसको फ्री हैंड भी मिला सकते हैं। अगर बहुत अच्छी तरीके से फ्री हैंड आप मिलाना जान चुके हैं तो फ्री हैंड मिला लें, और नहीं अगर फ्री हैंड बन रहा है तो आप फ्रेंच कर्व का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर हम फ्रेंच कर्व का प्रयोग कर रहे हैं। फ्री हैंड भी कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंच कर्व कर से करेंगे तो बेहतर ट्रेस होगा मेरा कर्व। तो इस तरीके से आप बहुत ही सावधानी बरतने की इसमें ज़रूरत होगी। तो ये मेरा P4 तक आ चुका है। अब मैं P5 से P4 को मिला दूंगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एक ट्रेस होते हुए पॉइंट को हमने एक कर्व ड्रॉ किया हुआ है। ये मेरा जो हुआ hyperbola बन गया दोस्तों। तो दोस्तों देखिए इस तरीके से जो है मेरा hyperbola बन करके अब रेडी है। अब क्या करना है, हमें इसकी डायमेंशन को दिखा देना होगा। तो चलिए हम इसकी डायमेंशन को दिखा देते हैं। तो horizontal axis से कितना था, 30 mm यहाँ था, तो हम इसे 30 mm दिखा देंगे। ये कितना mm हो गया, ये मेरा 30 mm हो गया, और ये मेरा vertical axis से HORIZONTAL AXIS की तरफ 30 mm था और HORIZONTAL AXIS से vertical AXIS की तरफ 40 mm था। तो हम इसको, इसकी भी डायमेंशंस को दिखाते हैं। तो ये मेरा कितना mm हो गया दोस्तों, ये हो गया मेरा 40 mm। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है फर्स्ट ईयर वालों के लिए। तो ये मेरा 40 mm। इस तरीके से आप एग्ज़ाम में दोस्तों ईज़िली बना सकते हैं। तो दोस्तों आपका जो सवाल था आज का, ये प्रॉब्लम नंबर 1 था। आपके कमेंट्स अगर आते हैं कि सर इस पर दूसरा सवाल भी बनाइए, तो मैं ज़रूर कोशिश करूंगा कि इस पर दूसरा सवाल बना करके आपके कॉन्सेप्ट को बिल्कुल पूरी तरह से क्लियर कर सकूं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको वीडियो ये अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है और आपके लिए हेल्पफुल रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में bell icon को ज़रूर दबा लीजिएगा, क्योंकि इसकी नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पर अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।